New Zealand ने वर्ल्ड कप में लगातार दूसरी जीत हासिल की। हैदराबाद के Rajiv Gandhi international cricket stadium में नीदरलैंड ने टॉस जीता और जीतकर गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बैटिंग करने उतरी न्यूजीलैंड ने बेहतरीन शुरुआत की और कॉनवे और यंग्स ने सड़सठ रन की शुरुआती साझेदारी बनाई। डेवन कॉनवे ने बत्तीस रन बनाए, वहीं will Young's ने सत्तर रन बनाए। बता दें ये टॉप स्कोरर भी रहे हैं। इन्होंने सात चौके और दो छक्के मारे। रचित रविंद्र ने इक्यावन रन, वहीं डेरिल मिचेल ने अड़तालीस रन मारे। टॉम लाथम ने तिरपन रन, मिचेल सेंटनर ने बेहतरीन बल्लेबाजी की और सत्रह गेंदों में छत्तीस रन बनाए। और इसी लाजवाब बल्लेबाजी के साथ न्यूजीलैंड के तीन सौ बाईस रन बने सात विकेट के नुकसान पर। रन चेज करने के लिए उतरी नीदरलैंड ने इक्कीस रन पर ही अपना पहला विकेट गंवा दिया। विक्रमाजीत सिंह बारह रन बनाकर ही आउट हो गए। मैक्स ओदाउद ने सोलह रन बनाए, वहीं कॉलिन अकरमन ने बेहतरीन बल्लेबाजी की और उनहत्तर रन बनाए। बता दें ये नीदरलैंड की ओर से टॉप स्कोरर रहे। बासली लीड ने अठारह, एडवर्ड ने तीस, एंजल ब्रैश ने उनतीस और निदा मनुरू ने इक्कीस रन बनाए और नीदरलैंड दो सौ तेईस रन ही बना पाए। गेंदबाजी में नीदरलैंड के आर्यन दत्त, वांडर मर्वे और मैकरन ने दो दो विकेट लिए और बासली लीड ने एक विकेट लिया। वहीं न्यूजीलैंड की ओर से मिचेल सेंटनर ने कमर तोड़ गेंदबाजी के दम पर पाँच विकेट लिए और सारे सलामी बल्लेबाजों को आउट किया। बता दें वर्ल्ड कप में एक मैच में न्यूजीलैंड की ओर से सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले मिचेल सेंटनर गेंदबाज बन गए हैं। मैट हेनरी ने भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की और तीन विकेट लिए, वहीं रचित रविंद्र ने एक विकेट लिया और मैन ऑफ द मैच का खिताब मिचेल सेंटनर को मिला। दोस्तों कल का जो मैच है श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच, उस मैच में कौन जीतेगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.